बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायके में मेरे प्यार। सो आज मैं आपके लिए yakhni pulao की Recipe लेके आया हूं। मैं आपको बताऊंगा कि आपके pulao के राइस खिले खिले क्यों नहीं होते, उनका कलर ब्लैक या डार्क क्यों हो जाता है, चावलों को दम कब लगाया जाता है, कौन से मसाले इसमें नहीं ऐड करने चाहिए और कौन से ऐड करने चाहिए, इसके अलावा पानी कितना जाएगा कितने चावलों में, मतलब कि एक एक चीज़ आज आपको इस तरह से बताऊंगा शायद आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताई होगी। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हाफ के जी हमने चिकन लिया है जिसको हमने बहुत ही अच्छे से धो लिया था। अब इसके अंदर एक प्याज आएगा काट के इस तरह साबुत ही, प्याज के बगैर यखनी नहीं बनती, ये कन्फर्म है, ठीक है। अब इसके अंदर तीन बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची और वन टीस्पून सौंफ का हम ऐड करेंगे, ठीक है। बड़ा गोश्त है तो इसमें बड़ी इलायची जाएगी ही जाएगी, छोटी इलायची और सौंफ खुशबू के लिए है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ गिलास के करीब पानी और साथ ही साथ हम इसका फ्लेम हाई कर देंगे। आपने यहाँ पे गोश्त को फुली बॉयल नहीं करना, ठीक है, सिर्फ आपने 10 से 12 मिनट इनको बॉयल करना है। ढक्कन रख देते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे तकरीबन हमने 12 मिनट तक इसको अच्छे से बॉयल कर लिया, ठीक है। अभी गोश्त में थोड़ी सी कसर बाकी है, इसको साइड पे करते हैं और यहाँ पे जो बोटियाँ हैं वो हम निकाल लेंगे, ठीक है। आपको फील हो रहा होगा कि गोश्त में अभी थोड़ी कसर है। इस यखनी का क्या करना है, कैसे चीज़ें निकालनी, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। चलें जी, अब यहाँ पे हमें चाहिए कुकिंग ऑयल तकरीबन पौने कप के करीब, क्योंकि हमारे जो चावल हैं वो तकरीबन हाफ के जी हैं, ठीक हो गया। हाई फ्लेम कर देंगे। अब यहाँ पे बहुत बड़ा इशू जो अक्सर लोग गलती करते हैं मेरे नज़दीक, खड़े मसाले जो होते हैं यहीं पे ऐड कर देते हैं गर्म ऑयल में, जो नहीं करने चाहिए। क्यों नहीं, मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास एक प्याली प्याज है, ये तकरीबन दो मीडियम साइज़ के प्याज थे जिनको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। इस Recipe में आपने चॉप ही ऐड करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये बहुत अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे तब वन टेबल स्पून फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अच्छा याद रखिएगा, अदरक लहसुन के पेस्ट को आपने तीन मिनट ज़रूर देने हैं, चाहे आपको फ्लेम कम करना पड़े, लेकिन इससे कम टाइम आपने इसको नहीं पकाना, ठीक है, क्योंकि इसकी स्मेल दूर नहीं होती। तो तीन मिनट के ज़्यादा आपने इसको पकाना है, ठीक है। वन टेबल स्पून इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, लाल मिर्च का पाउडर ऐड नहीं करना, चावलों का कलर डार्क हो जाता है जो अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। वन टेबल स्पून इसमें खुश धनिया पाउडर ऐड करेंगे भरकर, और साथ इसमें काली मिर्च मैं साबुत ऐड कर रहा हूँ हाफ टी स्पून, ठीक है। पाउडर भी जाएगी लेकिन ये भी आपने ऐड करनी है, इसके बगैर pulao नहीं बनता। ज़ीरा हाफ टी स्पून ऐड करेंगे, ये भी साबुत जाएगा। काली मिर्च वन फोर्थ टी स्पून, सिर्फ एक चुटकी, ठीक है। चलें जी, यहाँ पे हमारे जो देखिए मसाले हैं बहुत शानदार तरीके से फ्राई हो रहे हैं। ये लो फ्लेम के ऊपर मैं सारा काम कर रहा हूँ, ठीक है, आपने इनको जलाना नहीं है। अब हमने जो बोटियाँ निकाली थी बॉइल्ड चिकन की, उनकी हमने करनी है बुनाई। ये मेन इस Recipe का कह लें कि जान है जिसको आपने स्किप नहीं करना। तो यहीं पे हम इसमें अब ये दो तेज़पात ऐड कर देंगे, पाँच छः से लौंग है, दालचीनी है हमारे पास एक इंच, दो छोटी इलायची और तीन बादियान के छोटे फूल, ठीक है।
अब आप इन खड़े मसालों को ऐड कर सकते हैं। अब ये जलेंगे नहीं खाली ऑयल के अंदर, ठीक है, क्योंकि चिकन मौजूद है, ये जलेंगे नहीं। एक प्याली यानी कि 100 ग्राम बिल्कुल अच्छे से फेंटा हुआ इसमें दही ऐड कर देंगे। अब आपने कम से कम 10 से 12 मिनट भुनाई करनी है इस चिकन की, ठीक है। इसकी पकाई भी जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगी और साथ ही साथ चिकन में ना एक चिकनाहट सी आ जाएगी, चिकन में एक वो जो ड्राइनेस आई थी ना बॉइलिंग से, वो दूर हो जाएगी। बहुत अहम बात है, इसको आपने स्किप नहीं करना। अब यहाँ पे एक छन्नी लेंगे और ये जो यहनी थी इसको हम यहाँ से स्टेन स्टेन कर लेंगे, इसको हम छन लेंगे क्योंकि हमें ये जो इसके अंदर चीज़ें हैं ये नहीं चाहिए। इनकी यखनी, इनका टेस्ट, इनकी खुशबू हम ले चुके हैं। इनको साइड पे करते हैं, ज़ाया कर देंगे। और ये जो यखनी है, अब आप एक्स्ट्रा फ्लेवर चाहते हैं तो इसके अंदर आप कनौर की जो चिकन क्यूब्स होते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, ये आप पे है। अब ये गिलास देखें, ये गिलास से मैंने डेढ़ गिलास जो है वो चावल मैयर करके भिगोए थे, ठीक है। तो इसी तरह आप किसी भी बर्तन से चावलों की मेजरमेंट कर सकते हैं। अब डेढ़ गिलास मेरे पास राइस थे तो ये ढाई गिलास में इसमें यहनी के ऐड करूँगा। अगर मेरे पास यहनी दो गिलास बची होती तो हाफ गिलास में इसमें पानी के ऐड कर देता, लेकिन ओवरऑल लिक्विड हमें ढाई गिलास चाहिए, ठीक है। चलें जी, अब यहाँ पे हम नमक चेक कर लेते हैं, नमक कहीं कम या ज़्यादा तो नहीं। तो नमक मुझे कम लगा तो वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। यहाँ पे आप कभी भी कोई भी pulao बनाओ बनाएं तो यहनी का आप यहाँ पे नमक चेक कर सकते हैं, ठीक है। कम ज़्यादा हो आप कोई भी चीज़, मिर्च आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ढक्कन रख देंगे। कभी भी ठंडी यहनी में चावलों को ऐड नहीं करते। जब अच्छे से बॉयल आ जाएगा तब हमने जो आधा घंटा पहले चावल भिगो के रखे थे, पुराने राइस है मेरे पास, ये इसमें ऐड कर देंगे। और नरम हाथों से चम्मच को आपने चम्मच से टच करना, चावल टूट सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो प्यार के साथ एक दफ़ा इन चावलों को मिक्स करते हैं। अब यहाँ पे बहुत अहम बात आ जाती है कि आपने दम कैसे और कब लगाना है। देखिए, जब भी चावल ऐड करते हैं ना तो फ्लेम को हमेशा फुल हाई रखते हैं। चावल कभी भी लो फ्लेम के ऊपर नहीं पकता। लो फ्लेम पे आप इसको पकाएंगे तो ये गल जाएगा। फुल फ्लेम करके हमने ऊपर ढक्कन रख देना है। क्यों? ताकि चावल जो है अच्छी तरह से यहनी को पी लें। अभी भी देखें यहाँ पे पानी है तो आपको नज़र आ रही है नहीं, तो आपने फ्लेम को हाई ही रहने देना है जब तक ये बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाता। ऐसा हम क्यों करते हैं? अगर पानी के दौरान हम दम लगा दें यखनी के दौरान जो नज़र आ रही हो तो चावल गल जाते हैं, हलवा बन जाते हैं, पप्पा बन जाते हैं और वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, ठीक है। तो हाई फ्लेम करके ये देखिए मैंने इसका जितना पानी था वो यहाँ पे ऑलमोस्ट ड्राई करना है, ठीक है। तो ये लें जी, पानी ड्राई हो चुका है। अब आपने फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसके ऊपर आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जैसे अदरक है, हरी मिर्चें हैं और टमाटर भी आप यहाँ पे चाहें तो ऐड कर सकते हैं, बड़े बड़े साइज़ के काट के एज अ वेजिटेबल ये अच्छे लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लगाने के बाद आपने रुमाल के साथ ढक्कन रख देना है, नीचे तवा रख देना है लो फ्लेम के ऊपर, ठीक है। 20 मिनट के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारा तो हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, yakhni pulao Recipe तैयार है, chicken pulao Recipe तैयार है। इसी तरह chicken biryani Recipe के लिए, चिकन कोरमा Recipe के लिए, चिकन कढ़ाई Recipe के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। अगर आपको लगता है मैंने कुछ भी अच्छा है इसका तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ijaz Ansari food secrets को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।